नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम अर्थशास्त्र का एक टॉपिक है वणिकवाद, जो बच्चे ग्रेजुएशन कर रहे हैं उनके लिए महत्वपूर्ण होगा। आज हम वणिक वादियों के बारे में बताएंगे, इनका उदय कब हुआ, कैसे हुआ और इन्होंने अपने सिद्धांत दिए हैं, उन सिद्धांतों के बारे में क्या-क्या दिया उनके बारे में आज बताएंगे। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब चैनल को करें और कमेंट करें और लाइक करें। इसी, इसी प्रकार के वीडियो यदि आपको चाहिए, यदि आपको इसी प्रकार के वीडियो चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो शुरू करते हैं वणिक वादियों का उदय। वणिक वादियों का उदय जो था सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी के मध्य हुआ और उस समय जो तत्कालीन परिस्थितियां थी उनकी प्रतिक्रिया करते हुए वणिकवादियों ने अपने विचार प्रतिपादित किए। वणिकवादियों में प्रमुख रूप से वणिकवादी जो थे अर्थशास्त्री नहीं थे और ना ही ये अर्थशास्त्री थे, ये केवल जो थे कुशल व्यापारी थे, राजनीतिज्ञ थे और प्रबंधक थे। तो इन्होंने पहला जो सिद्धांत दिया वो है बहुमूल्य पदार्थों का महत्व। वणिकवादी राज्य की उन्नति के लिए स्वर्ण, रजत एवं अन्य बहुमूल्य पदार्थों को अत्यधिक महत्व देते थे। जिस देश के पास जितना धन, जितना अधिक स्वर्ण, रजत एवं बहुमूल्य पदार्थ होंगे वह देश उतना ही शक्तिशाली, समृद्धि एवं उन्नत होगा। वणिकवादियों का कहना था कि जिस देश के पास जितना सोना, चांदी, बहुमूल्य पदार्थ होंगे वह देश उतना ही उन्नतशाली एवं शक्तिशाली गिना जाएगा। उनका नारा था अधिक स्वर्ण, अधिक धन, अधिक शक्ति, ये उनका नारा था। वणिकवादी अर्थशास्त्री नहीं थे, वे केवल कुशल व्यापारी, कुशल राजनीतिज्ञ, कुशल प्रबंधक आदि थे। दूसरा जो दिया है उन्होंने वो है विदेशी व्यापार का महत्व। वणिकवादियों ने बताया कि जिन देश देशों के पास स्वर्ण रजत की खानें नहीं हैं, जहाँ पर सोने चांदी की खानें नहीं पाई जाती हैं, उस देश को बहुमूल्य पदार्थ अर्जित करने के लिए विदेशी व्यापार करना चाहिए और वह देश विदेशी व्यापार के माध्यम से जो है बहुमूल्य पदार्थों का आयात कर सकता है। वणिकवादियों ने बताया कि कोई राष्ट्र विदेशी व्यापार द्वारा स्वर्ण रजत तब प्राप्त कर सकता है जब वह देश आयात कम और निर्यात ज़्यादा करे, यानी अपनी वस्तुओं को ज़्यादा से ज़्यादा बेचे और दूसरे देशों की जो वस्तुएं हैं उनका कम आयात करे।
तीसरे नंबर पर है औद्योगिक एवं व्यापारिक नियम। इसके बारे में वणिकवादियों ने बताया कि औद्योगिक एवं व्यापारिक नियम बनाने चाहिए, राज्य को व्यापार पर नियंत्रण रखना चाहिए और इस दृष्टि से उन्होंने उद्योग और व्यापार पर सरकारी नियंत्रण आवश्यक बताया था। जिस प्रकार वणिकवादियों के इस प्रकार नियम हैं, कुछ व्यापार संबंधी नियम हैं। पहला नियम उन्होंने क्या बताया, देश की प्राकृतिक संसाधनों का समुचित प्रयोग करना चाहिए। यानी देश में जितने भी प्राकृतिक स्रोत, प्राकृतिक संसाधन हैं, उनका समुचित प्रयोग करना चाहिए। नंबर दो पर विदेशी वस्तुओं के उपभोग में कमी लाना चाहिए जिससे व्यापार अनुकूल हो सके। नंबर तीन पर सरकार को ब्याज की दर सस्ती करनी चाहिए जिससे व्यापार के लिए सस्ती पूंजी उपलब्ध हो सके और प्रत्येक उद्योग, उद्योगपति विकास कर सके। नंबर चार पर विदेशी व्यापार स्वदेशी जलयानों द्वारा किया जाना चाहिए। जो विदेशी व्यापार है वो स्वदेशी जलयानों द्वारा किया जाना चाहिए जिससे कि उसको अधिक से अधिक लाभ हो। नंबर पाँच पर क्या बताया, स्वर्ण, रजत तथा अन्य बहुमूल्य धातुओं को केवल आयात करना चाहिए, निर्यात कम करना चाहिए और आयात जो था सोना चांदी का वो ज़्यादा करना चाहिए। नंबर छः पर दूसरे देशों से कच्चा माल आयात करना चाहिए और नंबर सात पर बताया कच्ची सामग्री प्राप्त करने के लिए उपनिवेश स्थापित करना चाहिए जिसके लिए स्थल सेना एवं समुद्री सेना युद्ध सामग्री में वृद्धि करनी चाहिए। यदि किसी देश में उपनिवेश बनाना है तो उसके लिए सेना की ज़रूरत होगी। इसके लिए राष्ट्र को चाहिए कि सेना और युद्ध सामग्री चीज़ों में वृद्धि करनी चाहिए। आगे दिया है जनसंख्या संबंधी विचार। वणिकवादी जो थे वो जनसंख्या का समर्थन करते थे कि राष्ट्र में जितनी जनसंख्या होगी उतना ही अच्छा होगा। अधिक जनसंख्या से सैनिक तथा सस्ते श्रमिक उपलब्ध होंगे जिससे उत्पादन लागत में कमी आएगी तथा व्यापार अनुकूल होगा।
नंबर पाँच पर बताया शक्तिशाली राष्ट्र का निर्माण। वणिकवादी जो थे शक्तिशाली राष्ट्र का निर्माण करना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने विदेशी व्यापार को बढ़ावा दिया, जिससे विदेशों से बहुमूल्य धातुओं का आयात हो सके और राष्ट्र समृद्धशाली उन्नत हो सके। नंबर छः पर ब्याज का सिद्धांत दिया। ब्याज के सिद्धांत में बताया, वणिकवादियों के अनुसार ब्याज की दर निम्न होनी चाहिए, जिससे व्यापारी व्यापार करने के लिए प्रोत्साहित हो सकें। ब्याज की दर को जो राष्ट्र हो वो निम्न रखे, जिससे कि व्यापारी लोग जो हैं व्यापार कर सकें और अधिक से अधिक लाभ कमाएँ। जोसिया चाइल्ड तथा थॉमस कलपीपर के अनुसार ब्याज की निम्न दर व्यापारियों को व्यापार क्षेत्र में अधिक साहस से प्रविष्ट होने के लिए प्रोत्साहित करती हैं तथा ब्याज की उच्च दर व्यापारियों को हतोत्साहित करती हैं। तो इस प्रकार वणिकवादियों ने बताया कि ब्याज जो है निम्न दर से हो। नंबर सात पर उन्होंने क्या बताया, मूल्य का सिद्धांत। मूल्य के मूल्य का सिद्धांत, मूल्य के बारे में बताया, तीन प्रकार के मूल्यों के बारे में बताया उन्होंने। पहला मूल्य है प्राकृतिक मूल्य। वणिकवादी प्राकृतिक मूल्य को वस्तु की आंतरिक मूल्य मानते थे, जो उनकी उपयोगिता पर आधारित थी। जिस वस्तु की जितनी उपयोगिता होगी वह उस वस्तु का उतना ही मूल्य होगा। दूसरा मूल्य बताया बाजार मूल्य। वणिकवादी वस्तु की बाहरी मूल्य को बाजार मूल्य की संज्ञा देते थे, जो वस्तु की उपयोगिता के अतिरिक्त उत्पादन लागत पर निर्भर करता था। उत्पादन लागत भी इसमें शामिल की गई बाजार मूल्य में, यानी उत्पादन में जितनी लागत लगी है उसके अनुसार वस्तु का मूल्य होना चाहिए। तीसरे नंबर पर कुछ वणिकवादी जो थे वो वस्तु का मूल्य श्रम के आधार पर ही निर्धारित करते थे। उन्होंने श्रम मूल्य को वस्तु का मूल्य बताया। आगे है जो नंबर सात पर, वो है करारोपण संबंधी विचार। कर के बारे में वणिकवादियों ने क्या बताया, उनके अनुसार प्रत्येक वर्ग की नागरिक नागरिकों को उतनी मात्रा में कर देना चाहिए जितनी मात्रा में वे राज्य से सुविधा प्राप्त करते हैं। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है तो इसके लिए क्षमा चाहता हूँ।
और उन्होंने बताया कि आ, मतलब कितनी मात्रा में वो सुविधा प्राप्त करते हैं, इसका मापक कैसे किया जाए। इसके लिए उन्होंने बताया कि जो व्यक्ति जितना व्यय करेगा उसी के अनुसार कर उस पर उतना उतना ज़्यादा लगेगा। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त कर रहे हैं। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे और इसी प्रकार की आपको वीडियो वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों।